गर्मियों का समय है और आम सबका फेवरेट होता है तो आज इसी की रेसेपी में आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो है मैंगो आइसक्रीम जो की बहुत ही जादा क्रीमी है और ये देखे कितना अच्छा इसका टेक्शर बना है इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना अप चाहे तो कोई नॉर्मल मिल्क भी यूज कर सकते हैं बट फुल क्रीम करेंगे तो इसका जो है क्रीमी फ्लेवर आएगा फिर साथ में यहां पर एक कप जो नहीं है तो आप यहां पर मलाय का भी यूज कर सकते हैं अब इनको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तो इनको ब्लेंड कर लेते हैं तो आम का texture जो है वो बिल्कुल इस तरीकी का होना चाहिए एकदम smooth texture इसमें बिल्कुल भी आम का कोई भी piece नहीं रहना चाहिए अब मैंने यहाँ पर एक rectangular box ले लिया है यह glass का box मैंने यहाँ पर use किया है आप चाहे तो कोई और भी घर में box है वो use कर सकते हैं अब यहाँ पर जो आम की puree बनाई थी उसको इस container में आधा डाल लेंगे साथ में आम के pieces से इसको हम उपर से decorate करेंगे तो यह अच्छे से मैंने यहाँ पर सारे आम के pieces को डाल दिया है साथ में यहाँ पर टूटी फूटी डाल रही हूँ इस तरीके से इसको decorate करूँगी और खाने में भी इसका taste जो है वो बहुत ही अच्छा आता है तो एक layer हमने यहाँ पर बना ली है अब यहाँ पर मैं दुबारा से आम की प्योरी बनाई थी उसकी एक layer और इसके उपर लगाऊंगी इस तरीके से इसको पूरी तरफ से हम लोग कवर कर लेंगे तो यह पूरा हमारा जो है वो अच्छे से cover हो जाना चाहिए तो यह हमारा cover हो गया है अब जो बच्चेवे आम के और pieces है वो भी मैं उपर से इसमें decorate कर लूँगी और जब हम आईस्क्रीम खाएंगे तो इसका बहुत ही अच्छा जो है crunch जो मुह में आता है वो बहुत ही tasty लगता है तो इस तरीके से सारे आम के pieces मैंने लगा ली है वापस से और वापस से यहाँ पर हम टूटी फूटी से इसको decorate कर लेंगे तो बस यह हमारी जो है आईस्क्रीम का जो mixture है वो ready हो गया है अब इसको यहाँ पर हम एक foil paper से cover कर लेंगे इस तरीके से अच्छे से इसको foil paper से cover कर लेंगे आप चाहे तो इसको overnight fridge में भी रख सकते हैं अब साथ से 8 घंटे हो गए है तो मैं इसको check कर लेती हूँ कि हमारी ice cream जो है वह कैसे जमी है तो इसको open करके देख लेते है यह देखिए कितनी बढ़िया ice cream यह जमी है और इसको एक बार हम check भी कर लेते हैं कि यह कैसी जमी है त ice cream बहुत ही अच्छे से जम गई है तो यह देखिए इसका texture कितना अच्छा है बहुत अच्छे से जमी हुई है तो इसको serve कर लेते हैं तो यहाँ पर मैं इसको serve कर लेती हूँ इस तरीके से और इसको हम decorate करेंगे tutti fruity अगर आपको चाहिए तो आप इसमें आम के pieces भी डा सकत हैं बड़ अलड़ी इसके अंदर है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट देंगे और इसको tutti fruity से हम decorate कर लेते हैं यह हो गई है ready हमारी creamy ice cream यो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और आप इसको एक बार ज़रू ट्राइख करना यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है आप इसको घर में एक बार बनाएंगे ना तो बार बार बनाएंगे यह बहुत ही ज़्यादा यमी बनी है अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कॉमेंट करके बताना कि आपको यह रेसे